देश भर में कोरोना वायरस की वजह से चार महीने से स्कूल बंद पड़े हैं और जल्द ही इसे दोबारा खोलने के लिए हर तरह के प्रयास किए जा रहे हैं। हालाँकि कोरोना वायरस के कहर के बाद स्कूलों में पढ़ाई का तरीका अब पूरी तरह से बदलने जा रहा है। पिछले कई दिनों से पेरेंट्स इस बात को लेकर असमंजस में हैं कि स्कूल दोबारा कब खुलेंगे और मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने भी इस मामले में कई बयान जारी कर चुके हैं। तो आइए आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि क्या बदलाव करने हैं स्कूलों में, जिसके बाद कि दोबारा से स्कूल खुल पाएंगे और किन किन महत्वपूर्ण बिंदुओं बिंदुओं पर कमेटियों का फैसला हुआ है। तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक, सारी बातों को सुनना होगा तभी आप इस बात को समझ पाएंगे कि क्या है सही गाइडलाइंस हमारे केंद्र सरकार की। तो सबसे पहले जो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे इस न्यूज़ की हर न्यूज़ की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। दरअसल कमेटियों ने राज्य में दोबारा स्कूल खोले जाने को लेकर शिक्षा मंत्री से जल्द ही गाइडलाइंस जारी करने के लिए कहा है। इसके साथ ही स्कूल खोले जाने का स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स भी कमेटियों ने तैयार किया है और वो जल्द ही अपने केंद्र सरकार को ये बताने जा रही है। कमेटियों ने स्कूल खोले जाने को लेकर 11 पेज का दस्तावेज़ तैयार किया है, जिसमें स्कूल खोले जाने की अनुमानित तारीखें भी शामिल हैं। तो आइए इस वीडियो में समझेंगे कि किस तरह से स्कूल खोले जाने के लिए कमेटियों ने अपने विचार बनाए हैं। इन चरणों के तहत स्कूल खुलेंगे। सबसे पहले चरण में नौवीं, दसवीं और बारहवीं की जो क्लासेस हैं वो अगस्त से खोले जाएंगे। इसमें नौवीं, दसवीं और बारहवीं की पढ़ाई हो, लेकिन इसके लिए स्टूडेंट्स के अलावा टीचर्स, पेरेंट्स और ऑफिशियल्स के लिए पर्याप्त इंतजाम करने होंगे। दूसरी तरफ क्लास इलेवेंथ की जो पढ़ाई है इस प्रक्रिया के बाद चालू की जा सकेगी। बात करें तीसरे चरण में छठी और आठवीं क्लास तक के पढ़ाई की, तो छठी और आठवीं क्लास की पढ़ाई अगस्त के बाद यानी कि सितंबर में चालू करने का अनुमान किया गया है। तीसरी से पाँचवीं क्लास तक की पढ़ाई के लिए सितंबर के बाद ही विद्यालयों को खोलने की बात की जा रही है और पहली और दूसरी क्लास की पढ़ाई के लिए स्कूल मैनेजमेंट की कमेटी पर फैसला लेने के लिए कहा गया है। वो अपने हिसाब से वहाँ की स्थिति को देखते हुए ये फैसला करेगी कि पहली और दूसरी के लिए कब विद्यालय खोले जा सकेंगे।
लेकिन इस बीच हमारे केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री ने स्कूल खोले जाने से पहले कुछ ज़रूरी बातें कही हैं जो कि स्कूल्स कमेटी को पूरा करना होगा। आइए यहाँ पर हम जानते हैं कि इस कौन सी बातें हैं जो केंद्र सरकार ने बहुत ही अहम कहा है और इसे पूरा करना ही होगा, इसके बिना आप विद्यालय नहीं खोल पाएंगे। तो सबसे पहला है कि संबंधित गांव या जिला जहां पर स्कूल मौजूद है वहां कोविड-19 का एक भी मरीज नहीं होना चाहिए। नंबर दो, टीचर्स को पढ़ाई में अधिक से अधिक तकनीक का इस्तेमाल करना होगा। उसे काफ़ी धीरे से बोलकर हर बात को समझाना होगा ताकि ड्रॉपलेट्स अधिक दूर तक ना फैलें। स्टैंडर्ड्स ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स के तहत स्कूल खुलने से पहले सभी हितधारकों को बैठक करनी होगी, जिसमें स्कूल खोलने के समय पर चर्चा की जाएगी। क्लास शुरू होने से पहले स्कूल को सैनिटाइज करना भी अनिवार्य होगा। नंबर चार, सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करते हुए अल्टरनेट दिन या शिफ्ट्स में क्लास चलानी होगी। मास्क लगाना तो खैर अनिवार्य होगा। नंबर पाँच, जिन स्कूलों का इस्तेमाल क्वारंटाइन सेंटर के तौर पर किया गया था उनकी अच्छी तरह सैनिटाइजेशन होगी। इसके लिए एक सर्टिफिकेट भी जारी किया जाएगा कि ये स्कूल अब कक्षाएं आयोजित करने के लिए पूरी तरह से ठीक है। तो इन मापदंडों को जब तक विद्यालय पूरा नहीं करती हैं तब तक विद्यालयों को चलाने के आदेश केंद्र सरकार नहीं दे सकेंगी। ये बहुत बड़ी बात है। तो कैसी लगी हमारी आज की यह खबर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और साथ ही आप किस राज्य से हैं और किस राज्य के स्कूल कॉलेज खुलने के बारे में जानकारी चाहते हैं वो भी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करते रहें। मिलते हैं एक और ख़ास खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, गुड बाय।